आज हम बनाएंगे ये सिर्फ दो चीज़ों के साथ और सिर्फ एक मिनट में बन जाने वाले बहुत ही टेस्टी और एकदम ठंडे ठंडे से शरबत। और एक नहीं बल्कि दो अलग-अलग तरीके के शरबत बनाना सिखाऊंगी मैं आपको। ये शरबत पीने में टेस्टी भी हैं, ठंडक भी देंगे और रमज़ान चल रहा है तो ये सारा दिन आपको एनर्जी से भरपूर रखेंगे, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो ज़रूर से ट्राई करिएगा मेरी इस रेसिपी को। तो आज के ये जो इंस्टेंट तरीके के शरबत हम बना रहे हैं ना, इन्हें बनाने के लिए हम सबसे पहले एक छोटा सा काम करके रख लेंगे, जिसके लिए हम इनका Premix बना लेंगे। जब ये Premix बना होगा ना, तब इससे शरबत बनाने में आपको सिर्फ दस मिनट का टाइम लगेगा। और Premix भी बिल्कुल सिंपल चीज़ों से ही बनाना है। तो करना क्या है कि एक ग्राइंडर जार में सबसे पहले डालेंगे एक कप जितनी चीनी और साथ में इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप जितना कस्टर्ड पाउडर। ये नॉर्मल रेगुलर कस्टर्ड पाउडर है जो हम रूटीन में फ्रूट कस्टर्ड बनाने के लिए यूज़ करते हैं और वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर लिया है मैंने। अगर आप किसी पर्टिकुलर फ्लेवर में ला चाहते हो तो आप उस फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर ले लीजिएगा। अच्छा, साथ में ना मैं इसमें एक चौथाई कप जितना मिल्क पाउडर भी ऐड करती हूँ। इससे हमारे शरबत काफ़ी अच्छे से क्रीमी और रिच फ्लेवर वाले बनते हैं। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है या आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अच्छा, साथ ही में अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर देंगे ताकि जब शरबत बनाना हो तो एक्स्ट्रा कुछ भी ज़्यादा ऐड ना करना पड़े। जिसके लिए एक चौथाई कप मैं बादाम डाल रही हूँ, एक चौथाई कप ही डाल देंगे काजू, एक चौथाई कप मैं अखरोट ऐड कर रही हूँ। आप अपने मनपसंद के कोई और ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं और क्वांटिटी भी अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं। और अब इसमें कुछ फ्लेवर ऐड कर लेंगे। तो मैं बिल्कुल बेसिक सा फ्लेवर दे रही हूँ इसे, जिसके लिए छः से सात हरी इलायची डाल रही हूँ मैं इसमें। अगर आप अपना मनपसंद कोई और फ्लेवर देना चाहते हो, जैसे कि अगर आपको सौंफ का फ्लेवर पसंद है तो आप इसमें सौंफ डाल सकते हो। जो भी फ्लेवर पसंद है ना वो डाल दीजिएगा। तो बस इन सारी चीज़ों को अब हमें ग्राइंड कर लेना है और इसका एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे। तो इसे ग्राइंड करने के बाद अब हमारा ये Premix तैयार हो गया है। तो है ना बहुत ही आसान। और ये जो Premix हमने बनाया है ना, ये छः महीने तक भी आप किसी एयरटाइट कंटेनर में स्टोर कर लो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और क्योंकि मैंने इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है तो अगर आप भी मिल्क पाउडर डाल रहे हो तो आपको इसको बस फ्रिज में रखना है। और अगर आपने मिल्क पाउडर ऐड नहीं किया है तब तो आप इसे किचन काउंटर पर भी रख लीजिएगा ना, तीन महीने तक तो ये बाहर भी ख़राब नहीं होता। तो है ना बहुत ही आसान। और ये जो Premix है ना, ये इतना वर्सेटाइल है कि आप इससे सिर्फ शरबत ही नहीं, आप इससे कुल्फ़ी, मटका कुल्फ़ी, आइसक्रीम, बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। इसी Premix के साथ पहले मैंने आपको एक कुल्फ़ी और मटका कुल्फ़ी की रेसिपी बनाकर दिखाई थी। रेसिपी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से चेक कर लीजिएगा। अच्छा, इसमें ना थोड़ा सा मैं केसर के स्ट्रैंड्स भी ऐड करके रख रही हूँ ताकि मुझे केसर का फ्लेवर एक्चुअली पसंद है, तो जब ये शरबत बनेगा तो उसमें हल्का हल्का केसर का फ्लेवर भी आ जाएगा। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो चलिए, ये Premix तो तैयार हो गया है। अब इस Premix से हमें शरबत कैसे बनाना है वो बताती हूँ मैं आपको। और एक नहीं बल्कि दो अलग-अलग तरीके के शरबत बनाकर दिखाऊंगी मैं इसी से। तो करना क्या है कि एक पैन लेंगे और इसमें डालेंगे एक लीटर जितना दूध। मैंने यहाँ पर ये कच्चा और फुल फैट दूध लिया है। अगर आपके पास उबला हुआ दूध रखा है या फिर कोई लो फैट वाला दूध, आप जो भी घर में रूटीन में दूध यूज़ करते हैं ना, आप वो यूज़ कर सकते हैं।
अच्छा, अब इस दूध में हमें डालना है ये Premix. तो एक लीटर दूध के लिए आपको तकरीबन पाँच से छः बड़े चम्मच Premix डाल देना है। मैंने आज पाँच बड़े चम्मच Premix डाला है, छः भी डाल देंगे तब भी कोई फ़र्क नहीं है। और आप देख रहे हो कि मैं काफ़ी अच्छे से भर कर डाल रही हूँ चम्मच को। तो बस सिर्फ ये दो चीज़ें चाहिए और हमारा Sharbat तैयार हो जाएगा। तो बस इस Premix को अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने और इसके बाद अब हम इस दूध को थोड़ा सा पका लेंगे, जिसके लिए मीडियम फ्लेम के ऊपर रखेंगे इसे। और अब हम इसे लगातार चलाते हुए थोड़ा सा पका लेंगे, हल्का सा तब तक पकाएंगे जब तक कि ये जो दूध है ना ये थोड़ा सा क्रीमी हो जाएगा। बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना है क्योंकि Sharbat है, ये थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है। और बस इसे लगातार चलाते रहिएगा। फ्लेम आप मीडियम हाई भी कर सकते हो अगर आपको जल्दी है मेरी तरह। और बस लगातार चलाते रहना है, साइड पे जो भी मलाई आती जाएगी उसे भी वापस से स्क्रेप करके डालते जाइएगा। तो तकरीबन पाँच सात मिनट तक पकाया मैंने इसे अभी। और अभी आप देख रहे हो कि इसमें कलर भी आना शुरू हो गया है क्योंकि कस्टर्ड पाउडर का भी कलर आएगा और जो केसर हमने डाला था ना उसका भी थोड़ा थोड़ा अच्छा सा कलर आ जाता है इसमें। और बस एक दो मिनट तक और पकाना है। तो टोटल मैंने इसे नौ दस मिनट तक पकाया और अभी आप देख रहे हो इसकी कंसिस्टेंसी। Sharbat है तो बहुत ज़्यादा हमें थिक नहीं करना है क्योंकि ये ठंडा होने के बाद भी थोड़ा सा और थिक होगा। और कंसिस्टेंसी आप देख रहे हैं कि कड़छी के ऊपर एक हल्की सी कोटिंग टाइप की कंसिस्टेंसी है, तो कुछ ऐसी कंसिस्टेंसी रखिएगा। बाकी अगर आपको वो Milk Badam टाइप का थोड़ा सा गाढ़ा वाला Sharbat पसंद है तो इसे थोड़ा सा और भी थिक कर सकते हैं। तो चलिए अब हमारा ये Sharbat हो गया तैयार, इसे एक बोल में निकाल देंगे। तो है ना बहुत ही आसान Sharbat बनाना, सिर्फ दस मिनट लगे और मेरा ये Sharbat बनकर तैयार हो गया है। अच्छा, एंड में ना थोड़ा क्रंच के लिए मैं एक्स्ट्रा इसमें बादाम और थोड़ा सा पिस्ता ऐड कर रही हूँ। ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो इसे। और इसके बाद बस इसे फ्रिज में रख देना है और पूरा अच्छे से ठंडा करके फिर इसे ठंडा ठंडा सर्व करेंगे। तो बस थोड़ी देर तक फ्रिज में रखने के बाद अब ये Sharbat अच्छे से ठंडा हो गया है और कंसिस्टेंसी आप देख रहे हैं कि पहले से थोड़ी सी और भी थिक हुई है, हल्का सा और भी क्रीमी टेक्सचर आ गया है। तो ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अच्छा, अब Sharbat है तो ज़्यादा ठंडा ही अच्छा लगेगा, तो थोड़ी सी मैं आइस क्यूब्स भी डाल रही हूँ इसमें। तो बस मिक्स करने के बाद फाइनली हमारा ये Sharbat तैयार हो गया है। अब हम इसे ठंडा ठंडा सा सर्व कर लेंगे। अच्छा, ये वाला जो Sharbat हमने बनाया है ना, इसका फ्लेवर आपको बिल्कुल Milk Badam जैसा लगेगा, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप ज़रूर से ट्राई करिएगा, मेरे घर में सबका फेवरेट है ये। और एंड में बस इसको गार्निश कर देंगे थोड़े से बादाम और पिस्ता के साथ, थोड़े से इसमें केसर के स्ट्रैंड्स डाल दो। तो बस तैयार हो गया हमारा ये झटपट से बन जाने वाला Milk Badam के फ्लेवर्स वाला Sharbat. अच्छा, ये तो हुआ पहली टाइप की Sharbat. अब जो थोड़ा सा दूध मेरे पास बच गया है ना, इससे मैं आपको दूसरे टाइप का Sharbat अगर आप बनाना चाहते हो तो वो कैसे बनाना है, तो इसे मैं फ्लेवर दूंगी खसखस का, जो गर्मियों के लिए काफ़ी ठंडी रहती है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये खसखस सिरप लिया है। ये मार्केट में बहुत ईजीली अवेलेबल है। तो इसमें से बस थोड़ा सा सिरप लेना है और इस दूध में हमें मिक्स कर लेना है। आप अपने अकॉर्डिंग फ्लेवर जितना ज़्यादा चाहते हो उतना ज़्यादा या कम रख सकते हो इसे। अच्छा, साथ में ना इसमें मैं एक ड्रॉप जितना ग्रीन फूड कलर ऐड कर रही हूँ। मुझे एक्चुअली इसको थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाना था इसीलिए मैंने ऐड किया है, बट अदरवाइज़ मैं आपको प्रेफर नहीं करूँगी। आप अगर हो सके तो इसे अवॉइड कर दीजिएगा। तो बस फाइनली तैयार हो गया हमारा ये खसखस के फ्लेवर वाला Khus Khus Sharbat. ये वाला Sharbat ना पर्सनली मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है गर्मियों के लिए, तो एकदम ठंडक देने वाला है। आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। अच्छा, ये वाले जो Sharbat हमने बनाए हैं ना, इसे आप अपने तरीके से और भी चीज़ें इसमें डाल सकते हो, जैसे कि भिगो कर रखा हुआ तुक मलंगा डाल दीजिए, चिया सीड्स डाल सकते हो, या फिर साबूदाना पर्ल्स को बॉईल करके वो भी डाल सकते हो। बहुत अलग-अलग तरीके से बनाए जा सकते हैं, जेली भी डल सकती है, तो आप जैसे चाहें वैसे बना सकते हैं। तो अब आप भी ट्राई करिए इन Sharbat को, और कौन सा वाला आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। और रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब।